नमस्कार दोस्तों वेलकम टू study news. आज हम इस वीडियो में यूएनओ के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में हम यूएनओ की शक्तियाँ, उसकी स्थापना, उसकी कार्यप्रणाली और इसकी उपलब्धियों के बारे में जानेंगे और हम इसके प्रमुख अंगों के बारे में भी चर्चा करेंगे। So let's start. United Nation एक अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है। इसका मुख्य ध्येय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा प्रदान करना है। यह देशों के बीच में सामंजस्य स्थापित करता है और देशों के भाई, देशों के बीच भाईचारे को बढ़ावा देता है। वर्ल्ड का largest इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। यह इसलिए भी शक्तिशाली है क्योंकि इसमें लगभग, विश्व के लगभग सारे देश सम्मिलित हैं। UN के हेडक्वार्टर आपको New York City में और main offices Geneva, Nairobi, Vienna और हैग में मिल जाएंगे। United Nations की स्थापना की बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद शांति स्थापना करने के लिए United Nations की स्थापना की गई थी, लेकिन United Nations अपने उद्देश्यों में असफल रहा और द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। आप जानते ही हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध में कितने ही सैनिक, कितने ही आम जनता मारी गई और कई देशों की तो अर्थव्यवस्था ही चरमरा गई। इन प्रभावों से विवश होकर राष्ट्रों को अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना करनी पड़ी। उन्हें पारस्परिक विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने के लिए और विश्व में शांति स्थापित करने के लिए इसकी स्थापना की। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ही इसकी स्थापना के प्रयास जारी थे। संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्भव के बारे में बात करें तो डिक्लेरेशन ऑफ सेंट जेम्स अहम है। सेंट जेम्स लंदन का एक महल है, जहां एलाइड कंट्रीज़ ने शांति स्थापित करने की इच्छा से 12 जून 1941 को एक घोषणा पर हस्ताक्षर किया। दूसरा है अटलांटिक चार्टर। इस पर 14 अगस्त 1941 को चर्चिल और Roosevelt ने हस्ताक्षर किए थे। पहली बार इस ड्राफ्ट में डिक्लेयर किया गया था United Nations के लिए और अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी Roosevelt ने 29 दिसंबर 1941 को इस ड्राफ्ट पर साइन किए थे। United Nations Declaration, संयुक्त राष्ट्र घोषणा में 1 जनवरी 1942 को Washington में 29 राष्ट्रों का एक सम्मेलन हुआ था, जिसमें धुरी राष्ट्रों के खिलाफ लड़ने वाले राष्ट्रों को संयुक्त राष्ट्र नाम दिया गया था। आपको मैं मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्रों में अंतर बता देता हूँ। मित्र राष्ट्र अलाइड पावर्स को कहा जाता है और एक्सिस पावर धुरी राष्ट्र को कहा जाता है। एलाइड पावर्स में यूनाइटेड किंगडम, यूएसए, फ्रांस और सोवियत यूनियन यानी रसिया आता है।
एक्सिस पावर यानी धुरी राष्ट्र में थर्ड रीच, जर्मनी, इटली और जापान आते हैं। सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस, यह सम्मेलन भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण था। यह सम्मेलन 25 अप्रैल से 25 जून 1945 तक चला था। इसकी अध्यक्षता लॉर्ड फैक्स ने की थी। इसमें पहली बार भारत के तरफ से प्रतिनिधित्व V T Krishnamachari, sir Ramaswamy Mudaliar तथा फिरोज खान नून ने किया था। यहीं पर 26 जून 1945 को 50 राष्ट्रों का प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किया। इक्यावनवें सदस्य के रूप में पोलैंड ने बाद में हस्ताक्षर किया था। अब संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रस्तावना के बारे में बात करते हैं। इस प्रस्तावना में संयुक्त राष्ट्र संघ की इस प्रकार हैं। यहाँ लिखा है, we will save the coming generations from the wrath of war who have given inexplicable sorrow in our life time. मतलब आने वाली पीढ़ियों को युद्ध के प्रकोप से बचाएंगे और हमारे जीवन काल में मानवता को अकथनीय दुख जिसने दिया है, रूढ़िवादियों को समाप्त करेंगे। दूसरा है expressing our faith in equality, मतलब समानता के प्रति अपनी आस्था प्रकट करना। इसमें मौलिक स्वतंत्रताओं के बारे में बताया गया है। तीसरा है respect and give justice to international responsibilities. इसमें बताया गया है अंतर्राष्ट्रीय विधि के अन्य स्रोतों से उत्पन्न उत्तरदायित्वों को आदर तथा न्याय दिया जा सके। और चौथा है promoting a higher standard of living. इसमें कहा गया है सामाजिक उन्नति तथा अधिक विस्तृत क्षेत्र में जीवन के उच्चतर स्तर को बढ़ावा देना। संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रस्तावना में जो भी बातें लिखी गई हैं यही संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य भी है और मुख्य सिद्धांत भी है। अगर मुख्य सिद्धांतों की बात की जाए तो United Nations में प्रजातंत्र, आत्मनिर्णय, समानता, संसदवाद, बहुमत, विधि का शासन, न्याय आदि सिद्धांतों पर काम करता है। अब बात करते हैं membership of the United Nations. संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य दो प्रकार के हैं, एक है इनिशियल मेंबर, दूसरे हैं elected elected member. Initial member को प्रारंभिक सदस्य कहा जाता है और इलेक्टेड मेंबर को निर्वाचित सदस्य कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ के वे राष्ट्र प्रारंभिक सदस्य कहलाते हैं जिन्होंने सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में हस्ताक्षर किए थे। वो इक्या इक्यावन देश थे, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इक्यावनवां पोलैंड था।
संयुक्त राष्ट्र का मेंबर बनने के लिए आवश्यक है कि वह एक प्रभु राज्य हो, मतलब वह एक इंडिपेंडेंट राज्य हो, वह शांतिप्रिय हो और वह संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में वर्णित उत्तरदायित्वों को स्वीकार करता हो। सदस्य देशों के निष्कासन के बारे में बात करें तो चार्टर के अनुच्छेद छः के अनुसार यदि कोई सदस्य जानबूझकर तथा लगातार चार्टर में वर्णित सिद्धांतों का उल्लंघन करता रहता है तो उसे सुरक्षा परिषद के सुझाव पर महासभा द्वारा संस्था से निकाल दिया जाता है। निष्कासन के लिए सुरक्षा परिषद के नौ सदस्यों की सकारात्मक सहमति जरूरी है और दो तिहाई सब सदस्यों का बहुमत आवश्यक है। और अब बात करते हैं सदस्यों का निलंबन। इसमें संयुक्त राष्ट्र का वह सदस्य देश जिसके विरुद्ध अध्याय सेवन के अंतर्गत सुरक्षा परिषद में सामूहिक कार्यवाही हो रही हो, उसे निलंबित किया जा सकता है। ऐसे सदस्य देश को सुरक्षा परिषद के सुझाव पर महासभा निलंबित कर सकती है। इस प्रकार निलंबन के लिए महासभा और सुरक्षा परिषद दोनों की कार्रवाई की आवश्यकता होती है, जबकि निलंबित राज्य की पुनः स्थापना के लिए केवल सुरक्षा परिषद कर सकती है। लैंग्वेज ऑफ United Nations. संयुक्त राष्ट्र की भाषाओं के बारे में बात करें तो छह भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, जिसमें Arabic, Chinese, English, French sorry French, Russian and Spanish शामिल हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय आपको अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर के मैनहट्टन द्वीप पर बना है। इस संघ का कार्यालय उन्नीस सौ बावन में बनकर तैयार हुआ था। इसमें महासभा की पहली बैठक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अब बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों के बारे में। यूनाइटेड नेशन के छः मेजर ऑर्गन्स हैं। ये छः पार्ट्स हैं। एक पहला है general assembly, दूसरा है security काउंसिल, तीसरा है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, चौथा है ट्रस्टशिप काउंसिल, पांचवा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जिसे आईसीजे भी कहते हैं, छठवां है सेक्रेटरिएट। तो हम इन भागों में की बात करें तो पहला general assembly है। General assembly United Nations का प्रमुख अंग है। संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य महासभा के सदस्य होते हैं। हर एक सदस्य राष्ट्र के पांच प्रतिनिधि और पांच वैकल्पिक प्रतिनिधि महासभा की बैठक में भेजे जा सकते हैं, लेकिन उनका मत केवल एक ही होता है। यहाँ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर निर्णय होता है। मतदान करने वाले दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से निर्णय लिया जाता है।
ये general assembly है, यहाँ पे सभी देशों के प्रतिनिधित्व बैठे हुए हैं। यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर general assembly में स्पीच दे रहे हैं। general assembly में इन बातों पर चर्चा की जाती है। इसमें सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों का निर्वाचन, शांति तथा सुरक्षा बनाए रखने की संस्तुति, यूनाइटेड नेशन में नए सदस्यों के प्रवेश के बारे में बात किया जाता है, सदस्यों के निलंबन और निष्कासन के बारे में बात की जाती है और बजट संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं। United Nations general assembly के अधिवेशन नियमित रूप से होते हैं। इसके वार्षिक अधिवेशन महासचिव और सदस्यों के बहुमत से बुलाए जा सकते हैं। United nation general assembly के प्रेसिडेंट के बारे में बात करें तो यह एक वर्ष के लिए चुना जाता है। बेल्जियम के पॉल हेनरी स्पॉक पहले general assembly प्रेसिडेंट थे। भारत के तरफ से श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित महासभा अध्यक्ष चुनी गई थी, जिन्होंने आठवें सत्र की अध्यक्षता की थी। यह United Nations general assembly की पहली महिला प्रेसिडेंट भी थी। अब तक केवल दो ही महिला प्रेसिडेंट general assembly की हो पाई हैं, जिसमें एक हमारे देश की श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित और दूसरी इक्वाडोर की 2018 में मारिया फर्नांडा चुनी गई थी। वर्तमान में general assembly के प्रेसिडेंट तिजानी मोहम्मद बंदे हैं, जो नाइजीरिया के हैं। ये चौहत्तरवें प्रेसिडेंट हैं general assembly के। इसी क्रम में United Nations का दूसरा अंग है security council. Security council को सुरक्षा परिषद भी कहते हैं। इसे संयुक्त राष्ट्र संघ की कुंजी कहा जाता है। यही एक ऐसा अंग है जो अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा बनाए रखने तथा आक्रमण के विरुद्ध सामूहिक कार्रवाई करने में सक्षम है। शुरुआत में इसके पाँच स्थायी सदस्य थे और छः अस्थायी सदस्य थे, लेकिन 1965 में चार्टर में संशोधन करके सदस्यों की संख्या बढ़ा दी गई। इसके सदस्य अब पंद्रह हो गए, पाँच स्थायी और दस अस्थायी। स्थायी सदस्यों में अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन और फ्रांस हैं। अस्थायी सदस्यों का निर्वाचन हर दो वर्ष के लिए महासभा द्वारा चुना जाता है। जब दो वर्ष समाप्त हो जाते हैं तो किसी भी सदस्य देश को पुनः चुनाव लड़ने का अधिकार प्राप्त नहीं है। अस्थायी सदस्यों का चुनाव क्षेत्रीय आधार पर होता है। इसमें एशिया, अफ्रीका, पैसिफिक से पाँच सदस्य देश, ईस्टर्न यूरोप से एक सदस्य देश, लैटिन अमेरिका एंड कैरिबियन से दो सदस्य देश और दो सदस्य देश वेस्टर्न यूरोप से हैं। इसमें आप देख सकते हैं 2019, 2020 और 2021 का डाटा है, जिसमें 2020 का देखें तो Niger, Tunisia, South Africa, Vietnam और इंडोनेशिया एशिया अफ्रीका पैसिफिक से हैं और ईस्टर्न यूरोप से इस्टोनिया है, लैटिन अमेरिका और कैरिबियन से सेंट विंसेंट और डोमिनिक रिपब्लिक है, वेस्टर्न यूरोप एंड अदर से बेल्जियम और जर्मनी है। सुरक्षा परिषद का एक अध्यक्ष होता है। अध्यक्ष की कोई विशेष स्थिति नहीं होती। प्रत्येक सदस्य एक महीने के लिए अध्यक्ष बनता है। सुरक्षा परिषद अध्यक्ष के चुनाव समेत अपनी प्रक्रिया के नियम स्वयं बना लेती है। यहाँ पर 2020 का डाटा है, इसमें कंट्री वियतनाम जनवरी में, फरवरी में बेल्जियम, मार्च में चाइना, अप्रैल में डोमिनिक रिपब्लिक, मई में एस्टोनिया, जून में फ्रांस, इसी प्रकार से सब एक एक महीने के लिए सदस्य देश बने हुए हैं। देश से अध्यक्ष एक महीने के लिए बनता है। सुरक्षा परिषद की शक्तियों एवं कार्यों की बात करें तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा बनाए रखने की बात कही गई है। जब कोई अंतर्राष्ट्रीय विवाद हो जाता है या झगड़े की स्थिति आ जाती है तो जांच पड़ताल करना, जिससे अंतर्राष्ट्रीय तनाव या संघर्ष पैदा होने का खतरा हो, उसको कम किया जा सके और सुरक्षा परिषद के अनुसार संबंधित झगड़े के निरंतर बने रहने से अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा को खतरा पैदा होने की स्थिति में वह उचित कार्रवाई करती है। तीसरा है आक्रमण के विरुद्ध सैनिक कार्रवाई करना। इसमें पीस कीपिंग फोर्स भी आती है, जिसमें से भारत के फ़ौजी, पाकिस्तान के फ़ौजी और कई देश के फ़ौजी आप देखते होंगे कि नीले रंग की ड्रेस पहन के यूएन के तरफ से पीस कीपिंग फोर्स में जाते हैं। अगला है शस्त्रों और अस्त्रों के नियमन के बारे में योजना बनाना। सुरक्षा परिषद में वीटो का इस्तेमाल करना। इसमें सुरक्षा परिषद के लिए वीटो का प्रस्ताव 1945 के याल्टा सम्मेलन में अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन Roosevelt ने रखी थी। वीटो का शाब्दिक अर्थ होता है मैं मना करता हूँ। किसी भी असाधारण प्रश्नों पर नौ सदस्यों के सकारात्मक मत में पाँच सदस्यों का मत सम्मिलित हो सम्मिलित होना अति आवश्यक है, अन्यथा प्रस्ताव वीटो के प्रयोग के कारण अस्वीकृत समझा जाता है। यह व्यवस्था सबसे अधिक विवादास्पद रही है। आप यहाँ देख सकते हैं कि रूस द्वारा सबसे अधिक बार वीटो का प्रयोग किया गया है। इसके दुरुपयोग के कारण इसे बराबर समाप्त किए जाने की मांग की जाती रही है। यूनाइटेड नेशन का तीसरा अंग है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल।
जिसका अर्थ है आर्थिक तथा सामाजिक परिषद। यह इस अवधारणा पर आधारित है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा व्यवस्था के राजनीतिक विवादों के समाधान पर निर्भर नहीं करती, बल्कि सामाजिक, आर्थिक एवं अन्य समस्याओं के बारे में उचित एवं प्रभावपूर्ण कार्रवाई करना आवश्यक है। इसकी रचना के बारे में बात करें तो चार्टर के अनुच्छेद इकसठ के अनुसार इसके सदस्यों की संख्या चौवन कर दी गई है। इनमें से एक तिहाई सदस्यों का प्रत्येक वर्ष महासभा द्वारा निर्वाचन किया जाता है। जिन सदस्यों की अवधि समाप्त हो जाती है, वे भी पुनः चुनाव लड़ सकते हैं। इसके सदस्य देशों का कार्यकाल तीन वर्ष के लिए होता है। यह एक स्थायी संस्था है। महासभा अपनी इच्छानुसार किसी भी सदस्य राष्ट्र को इसका सदस्य चुन सकती है, लेकिन ऐसा करने से पहले वह उनकी भौगोलिक स्थिति, सरकारों की आर्थिक स्थिति और उनकी संस्कृति का ख्याल करती है। चौवन देशों में चुनाव की प्रक्रिया की बात करें तो चौदह देश एलोकेट होते हैं अफ्रीकन ग्रुप से, ग्यारह देश होते हैं एशियन पैसिफिक ग्रुप से, छः देश ईस्टर्न यूरोपियन ग्रुप से और दस Latin American and Caribbean group से और तेरह होते हैं western European and other group से। यहाँ पर करंट मेंबर्स की सूची है, जिसमें आप देख सकते हैं अफ्रीकन स्टेट्स के हैं, ऐसी एशिया पैसिफिक स्टेट्स के हैं, ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट्स के हैं, लैटिन अमेरिका के हैं, वेस्टर्न यूरोप के देश हैं। इसमें भारत की स्थिति देखें तो एशिया पैसिफिक स्टेट्स में एक जनवरी 2018 से लेकर 31 दिसंबर 2020 तक में इंडिया इसका करंट मेंबर है। इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल में बहुत सारे observer inter governmental autonomous organisation हैं, जिसमें African regional centre for technology है, Asian and Pacific development centre है, एशियन प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन है, council of Arab economic unity है, ग्लोबल वाटर पार्टनरशिप है और भी बहुत सारे ऐसे ही यहाँ पर लिस्ट है जो इस ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत आते हैं। United Nations का चौथा पार्ट है ट्रस्टीशिप काउंसिल। United Nations ने मैंडेट व्यवस्था के आधार पर, सॉरी, स्थान पर संयुक्त राष्ट्र संघ ने ट्रस्टीशिप व्यवस्था का को अपनाया है। ट्रस्टीशिप का मुख्य सिद्धांत है कि संसार में कई पिछड़े और अविकसित प्रदेश हैं जिनका विकास सभ्य और विकसित देशों के सहयोग से हो सकता है। इसलिए विकसित देशों का यह पुनीत कर्तव्य है कि उस समय तक अपने आप को अपने आप को न्यासी समझकर अविकसित प्रदेशों के हितों की रक्षा करे और उनके विकास में योगदान दे।
लेकिन ट्रस्टीशिप काउंसिल ने 1 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को अपने ऑपरेशन को निलंबित कर दिया, यह कहकर कि इसका मिशन पूरा हुआ। हालाँकि संयुक्त राष्ट्र चार्चर, चार्टर के तहत यह कागज़ पर मौजूद है, इसके भविष्य की भूमिका यहाँ तक ही अस्तित्व में निश्चित है। इसमें आप देख सकते हैं कि ट्रस्टीशिप की करंट स्टेटस क्या है। जो ब्लू में है वो सब ट्रस्टीशिप कंट्रीज़ हैं। United Nations का पांचवा अंग है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसे आईसीजे भी कहते हैं। यह एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है जिसकी स्थापना 18 अप्रैल 1946 को हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में 15 न्यायाधीश होते हैं, जिनका निर्वाचन security काउंसिल और general assembly के सदस्यों द्वारा किया जाता है। इस न्यायालय का एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होता है, जिनका निर्वाचन न्यायाधीशों द्वारा किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश का न्यायाधीश बनने के लिए, न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए उच्च नैतिक चरित्र होना जरूरी है। वह अपने देश के उच्च न्यायिक पद पर रह चुका हो या रहने योग्य हो। अगर आईसीजे में इंडिया की बात करें तो उन्नीस सौ बावन में श्री बेनेगल नरसिंह राव पहले आईसीजे बने थे भारत की तरफ से। भारत के तरफ से ही दूसरे आईसीजे 1973 में महाराज श्री नागेंद्र सिंह बने थे और फिर उन्नीस सौ नवासी में रघुनंदन स्वरूप पाठक बने थे और 2012 में दलवीर भंडारी आईसीजी में आईसीजे में भारत के अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश रह चुके हैं। United Nations का आखिरी अंग है सचिवालय। यह एक प्रशासनिक अंग है। सचिवालय में महासचिव और अन्य कर्मचारी होते हैं। महासचिव संस्था का प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी होता है। सचिवालय के कर्मचारियों की नियुक्ति महासचिव महासभा द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार करता है। संयुक्त राष्ट्र सचिवालय के तीन प्रमुख केंद्र हैं, जिसमें संयुक्त राष्ट्र कार्यालय Geneva है, संयुक्त राष्ट्र कार्यालय Vienna है, संयुक्त राष्ट्र कार्यालय Nairobi है। इन कार्यालयों में मानवाधिकार गतिविधियों, मादक पदार्थ के दुरुपयोग, अपराध निरोध, आपराधिक न्याय और शांतिपूर्ण उपयोग, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के कानून के क्षेत्र में गतिविधियों का मुख्यालय है। पर्यावरण एवं मानव आवास के क्षेत्रों की जानकारी के लिए गतिविधियों का मुख्यालय है। United Nations Geneva की बात, इसकी महानिदेशक टेटियाना वेलोवया हैं। ये 2019 से इसकी महानिदेशक हैं। United Nations ऑफिस Vienna की महानिदेशक फैटी वैली हैं। United Nations ऑफिस Nairobi के महानिदेशक मिस्टर मिस्टर वर्कने हैं।
वर्तमान में महासचिव यानी सेक्रेटरी जनरल antonio gutterus हैं, जो पुर्तगाल के हैं। ये 2017 से हैं और ये नौवें सेक्रेटरी जनरल हैं। antonio gutterus से पहले ban ki moon secretary general थे। ये 21 जून 2011 को दूसरे कार्यकाल में निर्विरोध निर्वाचित हुए थे। महासचिव संयुक्त राष्ट्र का महत्वपूर्ण पदा पदाधिकारी होता है। इसकी नियुक्ति सुरक्षा परिषद की संस्तुति पर महासभा द्वारा की जाती है। ये था पूरा एनालिसिस इस वीडियो का। United Nations के और ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। So thank you very much. So like, subscribe and comment on this video. आपका दिन शुभ हो।